वीडियो की शुरुआत मधुमालती के खूबसूरत फूलों के साथ। तो आज मैं आपको अपने गार्डन का Overview दूँगा। आज मैं आपको अपना पूरा गार्डन दिखाऊँगा कौन-कौन से पौधे मेरे पास हैं और अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा जो मैं मेरा gardening में है। तो सामने आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छी इसमें ब्लूमिंग हो रही है। और ये देखिए दूर से कुछ इस तरह से दिखता है, ये शुरू का एरिया है। यहाँ पे एक मैं एक जो खाद वाली क्यारी बनाया था, आप तो पिछली वीडियो देखे होंगे, इसमें मैं कोलियस लगा दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ पौधे ज़मीन में लगे हुए हैं और कुछ गमले मैं यहाँ पे रख दिया हूँ। और यहाँ पे देखिए ये रबर प्लांट है और ये यहाँ पे काफ़ी अच्छे से सारे पौधे मेरे लगे हुए हैं और गमले को मैंने पेंट भी किया है रिसेंटली। तो ये देखिए सामने ये लेडी पाम है और भी ये मनी प्लांट मेरा देखिए काफ़ी हेल्दी है और ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये चल रहा है। और यहाँ पे ये देखिए मेरे साइकस में एक बुलबुल ने घोंसला भी बना लिया और ये देखिए उसमें अंडे भी दे दिया है। अब इसमें जल्द बच्चे भी आ जाएँगे। और ये देखिए कोलियस तो आप देख ही पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छे से ये मेरा कोलियस चल रहा है। और यहाँ पे यहाँ पे भी इसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर किया हूँ नारियल प्लांटर की, वो भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे से पौधे चल रहे हैं मेरे जितने भी हैं। ये वाला देखिए सबसे खूबसूरत ये वाला है मेरा। और इसी के साथ साथ ये कोचिया, इसकी भी वीडियो आपके साथ शेयर किया हूँ। ये देखिए अब दोनों पौधों की एकदम ग्रोथ हेल्दी हो गई है। और यहाँ पे भी देखिए ये पेंसिल कैक्टस है। और ये देखिए टमाटर अभी तक मेरे गार्डन में लगा हुआ है। ये देखिए आप कमेंट करके बताइएगा आपके पास भी टमाटर का पौधा है कि नहीं। और ये देखिए इस तरह से उसमें फ्रूटिंग हो रही है कि नहीं इस समय। इतनी कड़ाके की गर्मी है, लेकिन देखिए टमाटर में खूब अच्छे से फ्रूट्स बने हुए हैं। और ये देखिए मेरे प्लांट की साइज़ कितनी बड़ी हो गई है। नीचे मैं लगाया हूँ इसे ज़मीन में और ये देखिए ऊपर तक एकदम हो गया है। और पीछे एक शरीफा है, उसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई, जल्द उसमें फल बनेगा। और ये एरिका पाम है और एरिका पाम की भी ग्रोथ एकदम अच्छे से हो रही है। और ये देखिए मेरे रोज़ में खूब अच्छे से बर्ड एक आई है, अब ये ब्लूम होने वाली है। इसकी भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। और ये देखिए यहाँ पे विंटर के देखिए सिर्फ और सिर्फ डायंथस और ये देखिए वर्बीना दो मेरे पास बचा है। और ये देखिए पिटूनिया की भी कंडीशन काफ़ी ख़राब सी हो गई है। और ये देखिए एग्लोनीमा में एक फ्लावर सा आ रहा है लग रहा है मुझे, तो ये भी खिलेगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको मेरा गार्डन कैसा लगा छोटा सा, ये छोटे से एरिया में मेरा गार्डन है पूरा, मैं आपको दिखाऊं। ये देखिए बस इतनी सी जगह में ये मेरा गार्डन है जो कि मैं अरेंज करता हूँ यहाँ पे। तो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा।